नई शिक्षा नीति 2020, इसके विषय में इस वीडियो में जानकारी आप लोगों को मिलेगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। बात करेंगे आज 30 जुलाई 2020 को नई शिक्षा नीति मानव संसाधन विकास मंत्रालय अर्थात शिक्षा मंत्रालय, इसका नाम बदल दिया गया है। इन्होंने नई शिक्षा नीति जारी की है। तो यहाँ पर बारीकी से पूरी जानकारी आप लोगों को नई शिक्षा नीति से जुड़ी मिलने वाली है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो आप लोगों के लिए होने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट यहाँ पर हुआ है कि SSRA state school regulatory authority बनेगी, जिसके चीफ शिक्षा विभाग से जो है जुड़े रहेंगे। दूसरा पॉइंट है 4 ईयर इंटरग्रेड BEd, 2 year BEd और 1 ईयर का बीएड कोर्स यहाँ पर चलाया जाएगा। तीसरा जो पॉइंट है यहाँ पर ECC, इसके अंतर्गत जो है प्राइमरी, ठीक है, प्री प्राइमरी शिक्षा आंगनवाड़ी और स्कूलों के माध्यम से रहेंगे। ठीक है, जो आपका ECC शिक्षा होगी वो प्राइमरी स्कूल और आंगनवाड़ी के माध्यम से जो है दी जाएगी। चौथा है TET लागू होगा, जिसमें अप टू सेकेंडरी लेवल के हिसाब से काम चलेगा। अगला यहाँ पर पांचवा जो पॉइंट है वो है शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों से हटाया जाएगा। मतलब अगर कोई ऐसा कार्य जो शिक्षा से जुड़ा नहीं है तो उसमें आपकी ड्यूटी नहीं लगेगी, सिर्फ चुनाव ड्यूटी लगेगी। BLO duty से शिक्षक हटेंगे, MDM से भी शिक्षक हटेंगे। ठीक है, मतलब यहाँ पर जो दो चीज़ों यहाँ से शिक्षकों को हटा दिया गया है उनकी ड्यूटी वहाँ पर नहीं लगाई जाएगी। स्कूलों में SMC, ठीक है, SDMC के साथ जो है यानी स्कूल कॉम्प्लेक्स मैनेजमेंट कमेटी बनाई जाएगी। सातवां पॉइंट है शिक्षक नियुक्ति में डेमो स्किल, ठीक, टेस्ट और इंटरव्यू भी शामिल होंगे। आठवां पॉइंट है नई ट्रांसफ़र पॉलिसी आएगी, जिसके जो ट्रांसफ़र लगभग बंद हो जाएंगे, ट्रांसफ़र सिर्फ पदोन्नति पर ही होंगे। मतलब यहाँ पर बात हो रही है ट्रांसफ़र की, अब ट्रांसफ़र नहीं होंगे, अगर आपका प्रमोशन होता है तो ही यहाँ पर आपका ट्रांसफ़र होगा। नौवां पॉइंट है ग्रामीण इलाकों में स्टॉप जो है क्वार्टर बनाए जाएंगे केंद्रीय विश्वविद्यालय की तर्ज पर ग्रामीण इलाकों में। RTE को कक्षा 12वीं तक या 18 वर्ष की आयु तक लागू किया जाएगा। 11वां पॉइंट है मिड डे मील के साथ जो है हेल्थी ब्रेकफास्ट स्कूल में दिया जाएगा। अब यहाँ पर जो है हेल्दी जो ब्रेकफास्ट है उसको भी स्कूलों में दिया जाएगा। मानव संसाधन मंत्रालय द्वारा मानव संसाधन का नाम मंत्रालय का नाम बदलकर अब शिक्षा विभाग कर दिया गया है। ये आपके लिए न्यूज काम की हो सकती है। अगला है 3 लैंग्वेज बेस्ड स्कूली शिक्षा होगी। चौथा अगला जो पॉइंट है 13वां पॉइंट है यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर जो बोला हुआ है कि फॉरेन लैंग्वेज कोर्स भी स्कूलों में शुरू हो गया। मतलब अगर आप दूसरे देशों की भाषाओं में ग्रहण करना चाहते हैं शिक्षा तो उसके लिए भी यहाँ पर सुविधाएं कर दी गई है। अगला है विज्ञान और गणित को बढ़ावा दिया जाएगा। हर सीनियर सेकेंडरी स्कूल में साइंस और मैथ्स विषय अनिवार्य कर दिए गए हैं।
15वां पॉइंट है, स्थानीय भाषा भी शिक्षा का माध्यम होगी। अगर आप किसी स्थानीय भाषा, जैसे आप अगर एक आपके स्थानीय भाषा है, जैसे आपका तेलुगु हो गया, कन्नड़ हो गया, ये अगर आपकी स्थानीय भाषा है तो यहाँ पर आपको उसी भाषा में अगर आप पढ़ाई करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पर प्राथमिकता दे दी गई है। अगला है NCERT पूरे देश में नोडल एजेंसी होगी। मतलब यहाँ पर बोला गया है कि NCERT के जो नोडल ऑफिसर है वो पूरे देश में यहाँ पर नियुक्त होने वाले हैं। 17वां पॉइंट है, स्कूलों में राजनीति व सरकार का हस्तक्षेप लगभग समाप्त हो जाएगा। मतलब यहाँ पर जो स्कूलों में राजनीति के भरोसे या फिर सरकारी कार्यकाल में जो दिक्कतें आती थी उसे यहाँ पर ख़त्म कर दिया जाएगा। 18वां पॉइंट है, क्रेडिट बेस्ड सिस्टम होगा, जिससे कॉलेज बदलना आसान और सरल होगा। बीच में कोई भी कॉलेज बदला जा सकता है। मतलब अगर आप किसी कॉलेज में पढ़ रहे हो और आपको उस कॉलेज को चेंज करना है किसी भी वजह से, तो उसे बदला जा सकता है। 19 है यहाँ पर आखिरी जो पॉइंट है वो नई शिक्षा नीति में सिर्फ बीएड इंटर के बाद 4 वर्ष बीएड, स्नातक के बाद 2 वर्ष बीएड और स्नातकोत्तर के बाद 1 वर्ष का बीएड कोर्स होगा। तो ये नई शिक्षा नीति 29 जुलाई 2020 को जारी की गई है, जो कि कल से ये पूरे देश में लागू हो जाएगी। तो ये थी नई शिक्षा नीति। जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।